Prabhas kitchen recipe में आप लोगों का स्वागत है। आज हम बहुत ही आसान तरीके से mithaai बनाने की रेसिपी लेकर आए हैं, क्योंकि Raksha Bandhan है और आप ज़रूर चाहेंगे कि हम अपने हाथ से mithaai बनाकर लेके जाएं, तो इससे आसान कोई mithaai हो ही नहीं सकती। तो चलें शुरू करते हैं बनाना। ये हमने ले लिया है 500 ग्राम chocolate compound. ये 500 ग्राम है, ये ऑनलाइन भी मिल जाता है और बाज़ार में भी आराम से मिल जाता है। ये हमने 250 ml Amul fresh cream ले लिया है, ये तो हर जगह मिल जाती है। अब ये एक पैन ले लेंगे और जो ये क्रीम है इसको हम इसमें डाल देंगे। हमें पूरी क्रीम डालना है, इसमें से बचाना नहीं है। तो ये हमने सारी क्रीम पैन में डाल दिया है। अब इसको हम गैस पर चढ़ा देंगे और चलाते हुए इसे हम उबालेंगे। इसको बराबर चलाते रहना है, छोड़ना नहीं है, क्योंकि अगर आप इसको छोड़ देंगे तो ये नीचे पकड़ लेगा। और गैस हमारी मीडियम पे होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा तेज़ ना बहुत ज़्यादा धीमा। तो देखिए क्रीम हमारी अच्छे से उबलने लगी है। अब ये क्रीम हमने नीचे रख लिया है। अब ये जो चॉकलेट है इसको ले लेंगे और इसको छोटे-छोटे टुकड़ों में काट करके इस क्रीम में डाल देंगे, क्योंकि क्रीम हमारी गर्म है तो ये आसानी से पिघल जाएगा। तो सारी चॉकलेट हम काट करके इसमें डाल देंगे। चॉकलेट को भी हमें बचाना नहीं है। तो ये हमने सारी चॉकलेट डाल दिया है। अब इसको चलाते हुए हम पिघला लेंगे, क्योंकि क्रीम हमारी इतनी ज़्यादा गर्म है कि चॉकलेट बहुत आराम से पिघल जाएगा। ये बहुत ही अच्छी mithaai होती है, आप ज़रूर एक बार बनाइएगा। तो ये हमने अच्छे से चॉकलेट को मिला दिया है। तो देखिए चॉकलेट कितनी अच्छी तरह से मिल गई है। इसी तरह से गनाश भी बनता है चॉकलेट का। तो ये चॉकलेट हमारी अच्छे से मेल्ट हो गई है, ये देखिए। अब इसको हम तीन घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। फ्रिज में रखना है, फ्रीजर में नहीं। तीन घंटे बाद हम इसे निकालेंगे। तो ये रखे हुए तीन घंटा हो गया। तो देखिए कितना टाइट हो गया है हमारा चॉकलेट और सॉफ्ट भी है। अब ये हमने ले लिया है rice balls. ये भी बाज़ार में आराम से मिलता है और आजकल तो ऑनलाइन सारी चीज़ें मिल जाती हैं, आप आराम से इसे मंगा सकते हैं। अब ये जो चॉकलेट है इसको हम चम्मच से थोड़ा निकालेंगे। जिस तरह से हम लड्डू बनाते हैं, जितना बड़ा उतना बड़ा ही हमें इसको बनाना है।
ये आपको अपने ऊपर है कि हमें कितना छोटा बड़ा बनाना है। तो इस तरह से लड्डू बना करके इस राइस बॉल में लपेट देंगे और जो लड्डू रखने के लिए कप्स आते हैं उसमें हम रख देंगे। तो देखिए कितना सुंदर लग रहा है देखने में। ये प्लेट ले लेंगे और इसमें हम रख लेंगे। अब इसी तरह से हम दूसरा भी बना लेंगे। तो हम आपको बना करके दिखा देते हैं एक और, ताकि आप आराम से बना लें। बहुत जल्दी बनता है ये और खाने में उतना ही अच्छा लगता है। अब की बार आप ज़रूर बनाइएगा इस लड मिठाई को और अपने भाई को खिलाइएगा, क्योंकि चॉकलेट तो शायद सभी को पसंद होता है, बहुत कम लोग होते हैं जिसको चॉकलेट नहीं पसंद है। तो ये देखिए हमने दूसरा भी बना लिया है। तो अब इसी तरह से हम सारे लड्डू बना लेंगे। तो ये हमारा सारा लड्डू बनके तैयार हो गया है। देखिए कितना सुंदर लग रहा है, है ना बहुत अच्छा, और बनाने में है ना आसान। तो अब की बार आप ज़रूर अपने भाई के लिए लेके जाइएगा इसको बना करके। तो चलिए आप लोग फटाफट शुरू हो जाइए बनाना। और मेरा वीडियो अगर पसंद आए तो Subscribe, Comment, लाइक, Share ज़रूर करें। Thank you, good day.